सुविधा के नाम पर कहीं आप भी किसी बड़ी मुसीबत को न्योता तो नहीं दे रहे। प्ले स्टोर पर ना जाने कितने सारे लोन ऐप मौजूद हैं, जो मिनट भर में आपको बिना किसी शर्त के लोन मुहैया करवा देते हैं। कोरोना के दौरान लोन ऐप के खिलाफ काफी शिकायतें भी दर्ज हुई थी। बताया गया था कि ये ऐप निजी जानकारी की बदौलत लोगों को ब्लैकमेल कर रहे हैं और कई लोगों ने इससे तंग आकर अपनी जिंदगी भी खत्म कर ली है। लोन ऐप का आतंक अभी भी कम नहीं हुआ है। आसानी से लोन देने वाले ये ऐप आपकी जिंदगी कितनी मुश्किल कर सकते हैं, इस बात का अंदाजा आप ऐसे लगाइए कि एक लड़की ने लोन अपनी मुसीबतें कम करने के लिए ली थी, लेकिन वो लोन ऐप ने उस लड़की की तस्वीर को गलत तरीके से इस्तेमाल कर उसको अब ब्लैकमेल करने लगा है। लड़की की न्यूड तस्वीरें उसके रिश्तेदारों को भेजने लगा है और उसे ब्लैकमेल करने लगा है। क्या है पूरी खबर आपको बताते हैं, उसके पहले नमस्कार, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना। सोचिए, आजकल एक और दुनिया चांद पर पहुंच गई है तो वहीं दूसरी ओर एक ऐसा भी समय चल रहा है कि लोग घर में बैठे-बैठे लोन ले लेते हैं और आसानी से अपने बड़े-बड़े काम घर से ही कर लेते हैं। लेकिन कहते हैं आराम हराम होता है, कुछ ऐसा भी हो भी रहा है। लोगों की जिंदगी आरामदायक बनाने के साथ खतरनाक भी साबित हो रही है, जिसका नतीजा अभी-अभी एक हाल ही के मामले से निकलकर सामने आया है। बता दें, एक 22 साल की महिला ने प्ले स्टोर से एक ऐप डाउनलोड किया, उसको पैसे की जरूरत थी और जब उसने उस ऐप के जरिए पांच हजार रुपए लोन लेने के लिए अप्लाई किया तो उसे पांच हजार के बदले तीन हजार ही मिले और अब उसी वसूली के लिए उसे धमकी भरे कॉल्स आने लगे हैं। इतना ही नहीं बल्कि उसके फोटोज को एडिट कर न्यूड फोटोज में बदल कर उस महिला के करीबियों को भेजा जा रहा है। उस लड़की को न्याय की न्याय की मांग वो लड़की कर रही है और गुहार लगा रही है कि उसे न्याय मिले। ये साइबर क्राइम का मामला मुंबई का है, जहां क्रेडिट लोन ऐप इंस्टॉल करना 22 साल की लड़की को महंगा पड़ गया है। लोन देने समय 5000 के बदले सिर्फ उसे 3000 दिए गए और अब उसे चुकता करने के लिए उसके एडिटेड न्यूड पिक्चर को वायरल किया जा रहा है। महिला ने शिवाजी नगर थाने में जाकर एफआईआर दर्ज करवाया है और पुलिस इस मामले में अब उस ऐप का सारा डेटा निकालकर गूगल को भेजने की तैयारी कर रही है। ऐसे में आजकल दुनिया जिस तरीके से डिजिटल हो रही है, ऐसे वक्त में लोगों को समझदारी से काम लेने की आवश्यकता है ताकि आप भी ऐसे ब्लैकमेलर्स के जाल में ना फंसे। साथ ही लोग ठगी के भी शिकार हो रहे हैं, इससे भी आपको बचने की जरूरत है। इतना ही नहीं बल्कि बिना लोन लिए भी आप इसके शिकार हो सकते हैं। इसके लिए आपको हमेशा अपने फोन पर आए हर एक कॉल और हर एक मैसेजेस से सावधानी बरतनी होगी। अभी तक आपने फर्जी लोन ऐप से ज्यादा ब्याज लोन देने, रिकवरी के लिए कस्टमर्स को प्रताड़ित करने के मामले सुने होंगे, लेकिन अब इन गैर कानूनी लोन ऐप ने ठगी का नया तरीका भी ढूंढ निकाला है।
जिसके तहत जालसाज ऐसे लोगों को भी अपने चपेट में ले रहे हैं जिन्होंने लोन लिया ही नहीं है। ऐसे कई मामले सामने आए हैं जिनमें लोगों को बिना लोन लिए ही रिकवरी मैसेजेस आ रहे हैं और उन्हें ब्लैकमेल किया जा रहा है। ऐसे में अगर आपको भी कोई लोन लिए बिना या फिर कोई भी ऐसा लिंक आए उस पर आपको क्लिक करने की कोई भी जरूरत नहीं है। कोई भी आपको मैसेज आए तो सबसे बेहतर है कि आप उसे इग्नोर कर दें। जब आपने लोन लिया नहीं है तो इससे डरना कैसा। मैसेज में दिए गए लिंक पर क्लिक ना करें, कोई भी रिप्लाई एक मैसेज मिलने पर ना करें, उस मैसेज को तुरंत ब्लॉक कर दे और इस तरह के मैसेज मिलने की जानकारी व्हाट्सएप स्टेटस पर भी शेयर कर दे ताकि और लोग भी इससे सावधान हो सके। मैसेज मिलने के बाद किसी भी कीमत पर अपना बैंक स्टेटस या फिर अपना कोई भी बैंक स्टेटमेंट उसे शेयर ना करें। ऐसे स्थिति में वो आपके स्टेटमेंट से उस दिन आए किसी भी ट्रांजैक्शन को क्लेम करते हुए आप पर दबाव बना सकता है। साथ ही सबसे जरूरी बात कि अगर आपके साथ ऐसा होता है तो फौरन पुलिस को या फिर साइबर सेल को इस तरह की घटना की जानकारी दे और खुद को सुरक्षित करे। इसी के साथ हमें दीजिए इजाजत और साथ ही आप ऐसे मामले से सचेत रहें और अपनी राय भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और साथ ही इस वीडियो को साझा भी करें ताकि लोग भी ऐसे फ्रॉड या फिर ऐसे फेक ऐप से खुद को सुरक्षित कर सके। बाकी कैमरे के पीछे ओम प्रकाश थे और मैं आपके साथ वंदना। धन्यवाद।